हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि शादी के बाद नई नवेली दुल्हन किस तरीके से मेकअप करे फर्स्ट डे उसी के लिए है। आशा करती हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आएगा और आपके लिए हेल्पफुल होगा। मैंने इस लुक को क्रिएट करने के लिए जितने भी प्रोडक्ट यूज किए हैं उन सब की बाय लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड है, सो आप लिंक के थ्रू जाके ले सकते हो। इस लुक को क्रिएट करने में मुझे काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है, काफ़ी ज़्यादा टाइम लगाया है। सो मेक श्योर लाइक कर दे, आपका एक लाइक हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है और भी अच्छा करने की प्रेरणा जागृत करता है हमारे अंदर। तो ज़्यादा बातें ना करती हूँ, चलो देखते हैं कि इस लुक को मैंने कैसे क्रिएट किया। बट आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर लाइक कर दें, ठीक है। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पर यूज करूँ Purplle का एंटी एजिंग सीरम और ये काफ़ी लाइट वेट है, तो इसे लगा के हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। सीरम एंटी एजिंग का काम करता है, फाइन लाइंस रिंकल्स को रिमूव करता है। अगर आपके फेस पे काफ़ी ज़्यादा दाग धब्बे हैं तो भी आप इस लुक को क्रिएट कर सकते हो। इस लुक को आप पार्टी पार्टीज़ वगैरह में क्रिएट कर सकते हो, डेली के लिए तो नहीं है, लेकिन हाँ कोई पार्टी है तब आप इसे क्रिएट कर सकते हो। सो, इसको लगा के मैं अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ। कोई वीडियो रिक्वेस्ट या हो सजेशन तो भी आप लोग शेयर कीजिएगा, मैं ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अब मैं यहाँ पर यूज़ करूँ पर, Purplle twenty four K gold oil और इससे हमारा फेस काफ़ी अच्छी तरीके से मॉइस्चराइज हो जाता है और ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। आ, क्या मैं बोल रही थी, हाँ काफ़ी सारे लोगों ने रिक्वेस्ट की हुई है मराठी ब्राइडल मेकअप की। तो गाइज़ मुझे उसके ना दो तीन प्रोडक्ट अभी तक डिलीवर्ड नहीं हुए हैं, जैसे ही डिलीवर्ड हो जाएंगे, जो माथा पट्टी नहीं लगाते हैं, मैंने ऑर्डर कर दिया है। मून बिंदी कहीं नहीं मिल रही थी तो मैंने ऑनलाइन मंगाया हुआ है, जैसे ही मिल जाएंगे मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अब मैं यहाँ पर यूज करूँ Purplle का twenty four K gold primer, इसमें भी आपको ट्वेंटी फोर कैरेट गोल्ड मिल जाता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर फिंगर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ। मैं यहाँ पर टी जोन एरिया ज़्यादा फोकस कर रही हूँ, समर स्टार्ट है, इवन रेनी सीजन रेनी सीजन भी आ गया है, बारिश जब भी देखो तब हो जाती है, तो उस टाइम के लिए भी ये मेकअप परफेक्ट है, निकलता बिल्कुल भी नहीं है, लॉन्ग स्टे करता है, वाटर प्रूफ आप बोल सकते हो। सो जहाँ जहाँ पर मुझे पसीने की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है मैं वहाँ पर प्राइमर ज़्यादा फोकस कर रही हूँ। इसको हल्के हाथों से ब्लेंड करना है आपको, कुछ इस तरीके से, आपको रगड़ना नहीं है, नहीं तो प्राइमर निकल जाएगा। अगर प्राइमर ही निकल जाएगा तो आपका बेस स्टे नहीं करेगा। इसके बाद मैं यहाँ पर Purplle का कंसीलर पैलेट यूज कर रही हूँ। अगर आपको डार्क सर्कल वगैरह की प्रॉब्लम है तो आप ऑरेंज कलर करेक्टर का यूज़ ज़रूर करें। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ऑरेंज कलर करेक्टर लगाया हुआ है। ये मेकअप स्पेशली जिनके जिनके फेस पे काफ़ी ज़्यादा दाग धब्बे हैं उनके लिए है, तो इस मेकअप लुक को आप शेयर कर दीजिएगा जिनके चेहरे पे काफ़ी दाग धब्बे हैं उनके साथ। इंस्टा, फेसबुक, व्हाट्सअप, ट्विटर जहाँ पर भी आप एक्टिव हैं वहाँ पर आप शेयर कर सकते हो। तो एक ब्रश की हेल्प से मैं हल्का हल्का सा ब्लेंड कर रही हूँ, ज़्यादा नहीं करनी हूँ। इसके ऊपर मुझे अभी कंसीलर शेड लगाना है और इसे लगाने के बाद आप देखेंगे ना कि जितना अनइवन स्किन है वो हाइड हो जाती है। अब मैं यहाँ पर कंसीलर शेड अप्लाई कर रही हूँ एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से, इससे हमारी आईज़ एरिया हाईलाइट होती है।
ये देखिए यार, मैं सोचती हूँ वीडियो छोटा हो, लेकिन इतनी ज़्यादा स्टेप होते हैं ना, वीडियो लंबा ही हो जाता है, दस से पंद्रह मिनट का वीडियो हो जाता है। पहले मैं चार मिनट का वीडियो बनाती थी जब मैंने Priya Deep चैनल स्टार्ट किया था। <laughs> सोच लो अब पंद्रह मिनट हो जाता है, तब मैं उतना डीपली आप लोगों को नहीं समझाती थी। अब एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ इसे, आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। फाउंडेशन के लिए मैं यहाँ पर पर्पल का ही फाउंडेशन यूज़ करूँ। By the way Purplle one brand makeup tutorial है, काफ़ी रिक्वेस्ट आई थी, मैंने आप लोगों से पूछा था कि मुझे one brand makeup tutorial series start करनी है, कौन सा देखना है, तो काफ़ी सारे लोगों ने बोला था। आप अभी भी बता सकते हो, ये सीरीज़ मैंने चालू की हुई है। पर्पल हो गया, मेबलिन हो गया, अभी काफ़ी सारे ब्रांड है, आपको कौन से ब्रांड का देखना है कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर शेयर करूँगी। अभी एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ। प्लीज़ गाइज बताइएगा ज़रूर कि आपको वन ब्रांड मेकअप ट्यूटोरियल में कौन से ब्रांड का देखना है। अच्छा, मैं आज कम्युनिटी में भी लगा दूँगी, तो आप लोग वहाँ पर बोल दीजिएगा। यहाँ पर मैं भी कमेंट करने से आप लोग पीछे हट जाएँ तो आप कम्युनिटी में बोल दीजिएगा। तो अच्छे से मैं ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंडिंग प्रोसेस आपको देखना है कि मैं यहाँ पर रगड़ नहीं रही हूँ, कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो, इस तरीके से ब्लेंड कर रही हूँ। अब मैं फिर से हाईलाइटर सेट पिक कर रही हूँ, इसे मैं आइज़ पे लगा रही हूँ as a eye shadow primer. इसको लगा के अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। आईब्रोज़ मेरी बाप क्या बोलूँ मैं, सेट करनी है आज, उसका भी वीडियो मैं रिकॉर्ड करूँगी। तो बस इसको लगा के अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ मैं। वाटर प्रूफ मैंने क्यों बोला अभी आपको पता चल जाएगा। अब मैं यहाँ पर पर्पल का कॉम्पैक्ट यूज़ करूँ, उसकी हेल्प से कंसीलर को सेट कर ले रही हूँ। क्या हुआ ना कि वो क्लिप मुझसे डिलीट हो गई, तो अब मैं यहाँ पर अच्छे से सेट कर ले रही हूँ ताकि बाद में क्रीज ना बने। कंसीलर अगर आप लगा रहे हो तो उसे सेट करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, नहीं तो बाद में क्रीज बन जाती है। और इस वीडियो को मैंने रात में रिकॉर्ड किया है, रात के साढ़े दस बजे, इसलिए लाइट प्रॉब्लम आपको अच्छे से दिख रही होगी। अब पूरे फेस पे मैं कम्पैक्ट लगा ले रही हूँ ताकि मेरा मेकअप अच्छे से सेट हो जाए, तो कॉम्पैक्ट लगाना बिल्कुल भी ना भूले। आईब्रो को फिल करने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ पर्पल का विंकिंग टुगेदर ब्राउन काजल। इसे आप आईलाइनर की तरह, इसे आप काजल की तरह कई तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इवन कॉन्टोर स्टिक की तरह भी इसे आप यूज़ कर सकते हो, लॉन्ग स्टे करती है। तो आईब्रो कैसे फिल करनी है तो आपको पता है मेरे आईब्रो में एक्सीडेंट का निशान है, तो मैं जान मतलब अगर चाहूँ भी ना तो थोड़ा सा शेप चेंज करना तो नहीं कर सकती हूँ। और एक्सीडेंट का निशान ऐसी जगह पे है कि मैं उसे छुपा भी नहीं सकती हूँ। आज मैं मेरी आईब्रोज़ थोड़ी सी थिक रख रही हूँ। आपको मेरे फेस पे थिक आईब्रो अच्छी लगती है या थिन, प्लीज़ कमेंट में ये भी बताना। ऐसे ही मैंने मेरी दोनों आईब्रोज़ फिल कर लिया। अब आईब्रो को इन्हेंस करने के लिए मैं उसी कंसीलर सेट को पिक कर रही हूँ एंड क्लीन कर रही हूँ अपनी आईब्रोज को, आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। इससे आई आईब्रोज़ ना काफ़ी इन्हेंस लगती हैं। मेरे पास आईब्रो इन्हेंसर भी है, लेकिन वो सेम वर्क करता है कंसीलर की तरह, तो मैं कंसीलर ही यूज करना ज़्यादा सही समझती हूँ। और आप लोगों को भी बताती हूँ, देखो कम चीज़ों में भी हम अच्छा मेकअप कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि हमारे पास सारी चीज़ें हों।
जब मैंने चैनल स्टार्ट किया था तो मेरे पास मिनिमम मेकअप प्रोडक्ट्स थे, वो अभी भी है। अगर आप लोग जानना चाहते हो कि जब मैंने चैनल स्टार्ट किया तो मेरे पास कितने प्रोडक्ट्स थे तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। मैं भी मेरी इस स्टोरी से काफ़ी सारे लोग इंस्पायर्ड हों। तो बस मैंने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया और अब इसे भी कॉम्पैक्ट की हेल्प से सेट कर लेना है। अब मैं यहाँ पर आई शेडो के लिए पर्पल की liquid lipstick new launch use कर रही हूँ। तो बस कुछ इस तरीके से लगा लेना है। अभी आपको देखने में ज़्यादा लग रही है ना, बट बिलीव मी जब इसे आप ब्लेंड करते हो तो काफ़ी लाइट हो जाती है। देखिए मुझे काफ़ी सारी लेयर लगानी पड़ती है ताकि एक प्यारा सा अच्छा सा कलर आए। अब अगर आप पानी में भीग भी जाओगे ना तो ये आपका आई शेडो निकलने वाला है ही नहीं। और जेल आईलाइनर का यूज किया है तो वो भी नहीं निकलेगा। वाटर प्रूफ मेकअप आप इसे बोल सकते हो। तो कुछ इस तरीके से मैं मेरी दोनों आइज़ में लगा ले रही हूँ, लगा के ब्लेंड कर ले रही हूँ। ये देखिए ब्लेंडिंग ब्रश का आपको प्रॉपर ख्याल रखना है। और ये ब्लेंडिंग ब्रश लोकल ही है, इसको मैंने मंगाया था सीन से बहुत टाइम पहले, आप लोगों को बताया ही था। कल कल भी मैंने बोला था, बट बोला मैं ब्रांड नहीं बताऊंगी, कहाँ से किस साइड से मंगाया नहीं बताऊँ नहीं बताऊंगी। तो काफ़ी सारे कमेंट आए दी बता दीजिए, तो इसलिए मैं बता रही हूँ। मैं आप किसी साइट को प्रमोट नहीं कर रही हूँ, मैं किसी भी तरीके से उस साइट के साथ नहीं जुड़ी हूँ, आप लोगों को पता ही है। बट हाँ, आप लोगों अगर आप लोगों की कोई रिक्वेस्ट आती है तो पूरा करना मेरा काम है, because आप लोगों की वजह से ही मैं हूँ। तो इसको मैं अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा ही लगाना है। अब इसके बाद ये देखिए मैं इस कलर को पिक कर रही हूँ, थोड़ा सा इस शेड के ऊपर लगा रही हूँ ताकि एक प्यारा सा स्मोकी इफेक्ट आ जाए। एक कलर अच्छा नहीं लगता है। और इस इस इसे ब्लेंड करने के लिए मैंने एंगुलर ब्रश का यूज किया हुआ है। और ये ब्रश है पुणे कॉस्मेटिक का। जब मैंने चैनल स्टार्ट किया था तभी मैंने इस ब्रश को मंगाया था, पूरे ढाई साल हो गए इस ब्रश को। <laughs> तो इसकी हेल्प से मैं अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ। पता है तभी ये ब्रश साढ़े सात सौ का था, अभी तो शायद साढ़े चार सौ में मिलने लगा है। ट्वेंटी फोर पीस का था ये पूरा सेट। तो बस मैं अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ कुछ इस तरीके से। अभी मुझे लग रहा है कलर थोड़ा सा लाइट है तो इसलिए मैं थोड़ा सा इस कलर को और लगा रही हूँ और इसको मैं ब्लेंड करूँगी ताकि थोड़ा सा डार्क कलर आ जाए, तभी अच्छा लगेगा। भैया न्यूली ब्राइड मेकअप है तो अच्छा लगना चाहिए ना। तो बस इस तरीके से मैं इसे लगा के ब्लेंड कर ले रही हूँ। अब बारी आती है आईलाइनर की। तो आईलाइनर के लिए मैं यहाँ पर पर्पल का ब्लू आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ, जेल आईलाइनर है, काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है। और ब्रश के लिए मैं यहाँ पर रियल टेक्निक का ब्रश यूज़ कर रही हूँ। तो इसकी हेल्प से मैं यहाँ पर विंग ड्रॉ कर ले रही हूँ कुछ इस तरीके से, देखिए।
तो देखा ना आपने कि कितना आसान है विंग आईलाइनर ड्रॉ करना। तो कुछ इसी तरीके से मैं इस आइज़ में भी लगा लूँगी, दूसरी आइज़ में। ये देखिए, थोड़ा सा यूनिक लग रहा है ना आई मेकअप, हटके लग रहा है। तो बस ऐसे ही इस आइज़ में भी मैं लगा ले रही हूँ। अब बारी आती है काजल की। तो काजल के लिए मैं यहाँ पर पर्पल का ब्लू काजल यूज कर रही हूँ, डार्क ब्लू कलर है ये। तो बस मैं यहाँ पर थिक काजल लगाऊंगी, पतला सा नहीं। एक बार ऐसे लगा लेना, इसके बाद फिर आपको जितना शेप देना है आप दे सकते हो अपने अकॉर्डिंग। मैं यहाँ पर मोटा काजल लगाने वाली हूँ ताकि मेरी आईज़ जो है वो थोड़ी सी बड़ी बड़ी दिखें। ये देखिए, तो कुछ इस तरीके से आप इसे थिक कर सकते हो। लास्ट कॉर्नर से आपको पकड़ना है, इसके बाद आउटर कॉर्नर से आपको इनर कॉर्नर की तरफ लेके आना है, ठीक। अब मैं यहाँ पर फॉल्सीज लगा ले रही हूँ। फॉल्सीज मैंने अमेज़ोन से मंगाई थी, हॉल आप लोगों के साथ शेयर किया है। तो कुछ इस तरीके से मैं मेरे दोनों आइज़ में लगा ले रही हूँ। हॉल अगर अभी तक आपने नहीं देखा तो देख लीजिएगा। अब मस्कारा के लिए मैं यहाँ पर पर्पल का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए, अपर लोअर दोनों लेसेस पे अच्छे से लगा लेना है। दो से तीन कोट तक आपको लगाना है ताकि थोड़ी सी आपकी जो आइज़ है कटीली दिखें। अब बारी आती है कॉन्टोर की, तो मैं वही पैलेट यूज कर रही हूँ पर्पल का ही। इसमें आपको contour, colour corrector, concealer, highlighter सारे शेड मिल जाते हैं। Six hundred ninety nine I think इसकी प्राइस है। मुझे उतनी अच्छी तरीके से इसकी प्राइस नहीं पता है। इसमें टोटल सिक्स या सिक्स शेड लॉन्च हुए हैं, मेरे पास सिक्स के सिक्स है। जल्दी रिव्यू आने वाला है क्योंकि मुझे काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आई है प्रीवियस वीडियो में कि दी प्लीज़ आप इसका सेपरेट रिव्यू शेयर कीजिए। तो कुछ इस तरीके से मैं लगा ले रही हूँ। इसके बाद एक ब्रश की हेल्प से, ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर ले रही हूँ। अगर आप नई नवेली दुल्हन है तो कॉन्टोर ज़रूर कीजिएगा क्योंकि आपके फेस पे काफ़ी सारी लेयर होती है। अब मैं इसकी एजेस को साफ़ कर लेने के लिए ब्रश लगा, ब्रश की हेल्प से कॉम्पैक्ट लगा ले रही हूँ। ब्लश के लिए मैंने यहाँ पर पीच सेट पिक किया हुआ है, लिपस्टिक ही है। स्माइल करते हुए ब्लेंड कर लेना है, काफ़ी नेचुरल लुक आता है। ये देखो मेरे फेस से भी निकल गया, मुंह से निकल गया, वाओ, सच में काफ़ी अच्छा लुक आता है। देखिए आप। तो बस अब बारी आती है हाइलाइटर की। हाइलाइटर के लिए मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ पर्पल का ड्यू स्टिक। इसमें आपको एक साइड में डार्क हाइलाइटर मिलता है, एक साइड में लाइट हाइलाइटर। तो मैं इस सेट को पिक कर रही हूँ एक कॉन्टोर ब्रश की हेल्प से एंड स्माइल करते हुए चिक बोन पे लगा लेना है। देखिए कितना प्यारा हाइलाइटर है ये, लिक्विड लाइक हाइलाइटर है ये। तो बस, और हाँ, इसमें कोई भी चंकी पार्टिकल्स नहीं है तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। जहाँ जहाँ पर मुझे हाईलाइटिंग की ज़रूरत है मैं वहाँ वहाँ पर लगा ले रही हूँ कुछ इस तरीके से। देखिए अब ब्रो बोन को भी हाईलाइट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर एक छोटा सा ब्रश ले रही हूँ। जैसे ही आप ब्रो बोन को हाईलाइट करते हो ना, पूरा लुक ही चेंज हो जाता है। ये देखिए, अब बढ़ते हैं लिपस्टिक की तरफ। तो लिपस्टिक के लिए मैं यहाँ पर पर्पल का minis ultra H D matte lipstick palette use कर रही हूँ। इसमें आपको फोर लिपस्टिक मिल जाती है, तो मैं न्यूड सेट पिक कर रही हूँ, कुछ इस तरीके से लगा ले रही हूँ। इसके बाद इसके ऊपर मैं एक लिक्विड लिपस्टिक अप्लाई करूँगी। लिक्विड लिपस्टिक के लिए भी मैं पर्पल की new launch liquid lipstick use कर रही हूँ। ये काफ़ी न्यूड शेड है, तो आप चाहें तो इसके साथ, इस आइज़ लुक के साथ आप पिंक शेड भी लगा सकते हो, लेकिन आइज़ मेकअप बोल्ड है तो इसलिए मैंने लिप को न्यूड रखा हुआ है। आप क्या बोलते हो, न्यूड या पिंक कौन सा ज़्यादा अच्छा लगेगा? अब मैं मेरी ज्वेलरीज पहन ले रही हूँ। ज्वेलरी है ओरना बॉक्स की, इसका ऑलरेडी मैंने वीडियो शेयर किया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। ओरना बॉक्स इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम अकाउंट है उनका, ज्वेलरी का है। तो अब मैं हेयर स्टाइल बता रही हूँ आप लोगों को। हेयर स्टाइल कुछ नहीं, काफ़ी सिंपल है। बालों को लेके आपको थोड़ा सा राउंड करना है, इसके बाद उसमें अलग से बाल ऐड करना है, राउंड करना है, कुछ इस तरीके से आपको बना लेना है। आप लोग बोलते हो ना दी हेयर स्टाइल भी इंक्लूड कर दिया करो, तो आज मैंने कर दिया आप लोगों के साथ। हेयर स्टाइल काफ़ी सिंपल है, बट बिलीव मी काफ़ी अच्छी भी लगती है, यूनिक लगती है इस हेयर स्टाइल। आपको पसंद आई कि नहीं? मैं वैसे कोई आ, मुझे ज़्यादा हेयर स्टाइल नहीं आती है, बट फिर भी जो आती है मैं सोचती हूँ आप लोगों के साथ शेयर कर ही दूँ। अब मैं इसे एक कुछ इस तरीके से पिनअप कर ले रही हूँ। अब पूरे बालों को आपको लेके जूड़ा बना लेना है, जितने बाल पीछे के साइड में हैं इसका आप जूड़ा बना लीजिए। गजरा लगा लीजिए अगर आपके पास गजरा है, मेरे पास गजरा नहीं तो मैं जुगाड़ करूँगी। अब मैं बिंदी लगा ले रही हूँ, यहाँ पर मैं इस कलर की बिंदी लगा रही हूँ। आप चाहें तो कलर चेंज कर सकते हो, पिंक रेड कुछ भी लगा सकते हो। अब ये देखिए, ये मेरा ये था तो मैं उसे ही गजरा बना ले रही हूँ, बट अच्छे से चला जा रहा है मेरे इस ड्रेस के साथ कुछ इस तरीके से। सो, आगे का थोड़ा सा बाल निकाल ले रही हूँ, पीछे हेयर स्टाइल कुछ इस तरीके की लगती है। कैसा लग रहा है वीडियो बताइएगा ज़रूर, मतलब मेकअप लुक कैसा लगा। तो अब दीजिए इजाज़त। Thank you so much for watching, love you all, bye, see you soon, lots of love guys. मैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ शाम के साढ़े सात बजे Priya Deep ब्लॉग पे। बाय बाय, और हाँ लाइक कर देना अब आप लोग। बाय।